आउज़ बिल्लाहिमिने श्यत्वान रौजीन बिस्मिल्लाहित रौख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मौसिन दफा और आप लोग देख रहे हैं घृफ्ट्र3 F hypothesis YouTube चैनल जो दोस्त मेरे चैनल पर नहीं आए या जो दोस्त सब पहली दफा मेरे चैनल को देख रही हैं तो उन दौब दोस्तों से drove है कि वह जल्दी से मेरे चैनल सुब्सցराय्ज कर लें और साथ ही बैल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि जब भी मेरी कोई नई वीडियो आए तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके दोस्तों बात करते हैं आज की इस वीडियो की आज की जो वीडियो है वो MkT 501 Marketing Management का जो हमारा सब्जेक्ट है उसका जो कुईव नंबर 2 आया हुआ है उस वाले से है कुईव शुरू करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि मैंने एक नया चैनल 24R7 सब्सक्राइब करें ताके जब भी मेरा कोई नया लेक्टर आए तो वो भी आप लोगों को मिल सकेए और ना फिरह आप लोग वो लेक्टर खुद देखें बलके अपने दोस्तों से भी शेयर करें ताके उनको भी फाइदा हो और वो भी कुछ सीख सकें दोस्तों उस चैनल का जो URL है वो मैंने इस वीडियो की दिस्क्रिप्शन में भी आड़ कर दिया है और इस वीडियो के इखताम पर www.youtube.com slash teachersonline for you है आप उस चैनल पर जाके वहां पर जो lectures अवेलेबल हैं उनसे भी फाइदा उठाएं तो चलिए जी हम लोग शुरू करते हैं अपना quiz number 2 marketing management का और देखते हैं कि इसमें first question क्या है first question है जी an outlet of nishat line in European mall Lahore is an example of इसमें wholesale है इसमें retailer है इसमें producer है और इसमें none of the given option है तो wholesale जो है वो I think के इसका बिल्कुल ठीक जवाब है तो question number one का first of all option जो है वो बिल्कुल ठीक है second है जी fire is one clothing is planning to launch its new winter collection in Canada which of the following is a critical defiance or commercialization stage of new product development that have to be taken by fire is one clothing when to be launched the product where to launch the product home to launch the product or how to launch the product अब उफ ने ये तो फैफला कर लिया कि Canada के अंदर तो इसलिए वेर वाली बात तो आई नहीं फिक्ति तो फफ्ट वाला जो है जी फूर विच ओफ टी-फॉलॉविं प्रोड़क्ट इमांसक्रेट इम इसमें आपका फूर्ड़ाइटम है इसमें आपका फूर्ड आइटम है इसमें आपके अलक्राणिक के आइटम है और अल उफ्टी गिवन औप्शन है तो हमारी जो परस्नल फिलिंग होती है यह बि वो question number 3 का बिल्कुल ठीक जवाब है next is which of the following is are the part of commercialization phase of new product development इसमें launching the product है placing advertisement है critical path analysis है और all of the given option है तो जब हम बात करते हैं new product development की तो इसमें हम कोई product launch भी कर सकते हैं यह place कर सकते हैं critical path analysis भी करते हैं तो इसका last वाला जो है all of the given option बो इस सवाल का ठीक जवाब है next is the fifth number के पर फिल इन दी ब्लैंक product are those which are bought by the customer in an unplanned manner when the customer sees it placed near point of purchase he buy it इसमें figure it है shaving gum है इसकी जो option है इसमें फॉस्ट option है core, actual augmented or impulse तो इसमें मैंने तो मतलब core लगाया था लेकिन इसका जो actual जवाब बनता है वो actual है क्योंकि जब भी कोई fat figurate या कोई और चीवें देखता है customer तो वो खरीद लेता है तो वो actual products होती है तो second वाला जो option है वो इस सवाल का मेरे हिवाब फे ठीक जवाब बनता था लेकिन मैंने जो है वो core लगा दिया तो आप इस तरीके से इसको fat कर लीजिएगा दोस्तो six number पे है which of the following is a strategy of using successful brand name to launch a new modify product in a new category इसमें line extension है, co-branding है, brand extension है और multi-branding है जब हम modify करते हैं product को किसी भी category के अंदर तो उसको हम brand extension कहते हैं तो third वाला जो option है वो इस सवाल का ठीक जवाब है next है जी at which of the following stage of consumer adoption process a customer finally continues using any product इसमें evaluation है, इसमें interest है, awareness है और adoption है plan extension है, line extension है, और new brand है तो multi-brand जो है, वो आपका इस सवाल का ठीक जवाब है तो first first one option इस सवाल का बिल्कुल ठीक जवाब है next is the which of the following best describes the spread of idea from the source of innovation इसमें इन्होबेशन दिफीजिन परेशुन नच और है सानख जब जबाब है next which of the following best describe the use of existing strong brand name to launch new modified product. इसमें brand extension है, brand leveraging है, brand licensing है और multi branding है. तो इसमें जो first वाला है brand extension, वो इसका I think के ठीक जवाब है. दोस्तों यह ता हमारा quiz MKT 501 marketing management का मेंध है आप लोगों को idea मिल गया होगा कि किस chapter चैप्टर्स को देखिए और अपना क्विज सब्मीट करवाईए दोस्तों पर फिर वही गुजारिश www.youtube.com slash teachers online 5U पर जाहिए वहाँ पर CS 101, MGT 101, CS 201, MGT 201, और बहुत सारे lecture मेरे अपने recorded वहाँ पर अवेलेबल हैं, ना फिर अफ आप खुद फायदा उठाएं उन फे बलके अपने दोफ्तों को भी शेयर करें, मिलते हैं अगली किसी assignment solution की वीडियो के साथ, ये JDB solution की वीडियो के साथ, उफकत तक के लिए, मौफिन भाई को जावाद देजिए, थैंक्यू वेरी मच्छ दोफ्तों, अला हाफिव,